Hello everyone, welcome to Crazy GkTrick. आइए नोबेल प्राइज़ की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और डिस्कस करते हैं नोबेल पीस पुरस्कार को। आज नोबेल पीस पुरस्कार को अनाउंस किया गया है, इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हमने देखा था कि सबसे पहले Medicine के नोबेल पुरस्कार को अनाउंस किया गया था, जिसके विनर थे विक्टर एम्ब्रोज और गैरी रुफकॉन। उसके बाद हमने देखा Physics का नोबेल पुरस्कार जो दिया गया जॉन जे हॉपफील्ड और जॉफ्री ई हिंटन को। फिर हमने देखा Chemistry का नोबेल पुरस्कार जो दिया गया डेविड बेकर और डेमिस हेसेबिस और जॉन एम जम्पर को। उसके बाद फ्रेंड्स हमने कल डिस्कस किया था Literature के नोबेल पुरस्कार को जो दिया गया है इस साल साउथ कोरिया के हन एंग को। आज हम डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स नोबेल पीस पुरस्कार को। तो चलिए देखते हैं किसको इस साल मिला है नोबेल पीस प्राइज़। फ्रेंड्स 2024 में नोबेल पीस प्राइज़ यहाँ पर किसी एक व्यक्ति को नहीं दिया गया, बल्कि एक मूवमेंट को, एक ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया है। 2024 में नोबेल पीस प्राइज़ जापान के एक ऑर्गेनाइजेशन को मिला है। नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी ने इस साल ये डिसाइड किया है कि वो जापान की Nihon Hidankyō जो संस्था है उसको इस साल के नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित करेगी। फ्रेंड्स जापान की ये संस्था है, इसकी स्थापना 1956 में हुई थी और यहाँ पर इनको ये नोबेल पीस पुरस्कार इसलिए दिया गया है क्योंकि इस संस्था ने लगातार इस दिशा में कदम उठाए हैं जहाँ पर ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया में कहीं पर भी न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होने चाहिए और न्यूक्लियर वेपन्स हैं भी तो उनका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, और ये चीज़ें लोगों तक ले जाते हैं और यहाँ पर न्यूक्लियर वेपन्स के खिलाफ एक मूवमेंट बनाने की इन्होंने कोशिश की है। ये बेसिकली एक ग्रास रूट मूवमेंट था जिसकी शुरुआत होती है हिरोशिमा और नागासाकी से। फ्रेंड्स हम सभी जानते हैं कि सबसे पहला न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा था हिरोशिमा में 6 अगस्त 1945 को। उसके बाद फ्रेंड्स 9 अगस्त को ये गिरता है नागासाकी में, जिसके बाद लगभग 4 लाख से ज़्यादा लोगों की इमीडिएट डेथ हो जाती है, लाखों लोगों को गंभीर बीमारियां हो जाती हैं। वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वहाँ पर आज भी न्यूक्लियर रेडिएशन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से वहाँ की आज भी जनरेशन सफ़र कर रही है। तो बेसिकली इसकी शुरुआत एक ग्रास रूट मूवमेंट की तरह होती है जिसको कहा जाता है हिबाकुशा। हिबाकुशा शब्द का मतलब होता है people who are affected by an atomic bomb. समय के साथ ये मूवमेंट आगे बढ़ता है और यहाँ पर इनकी ये पहल होती है कि world should be free of nuclear weapon, दुनिया में न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होने चाहिए। यहाँ पर जिन लोगों पर न्यूक्लियर वेपन का प्रभाव हुआ है, यानी कि जो लोग हिरोशिमा नागासाकी के लोग हैं, उन पर उसका क्या दुष्प्रभाव हुआ है, कैसा जीवन वहाँ का हो गया है, उनकी टेस्टिमनीज, उनके यहाँ पर जो रियल इंटरव्यूज़ हैं, रियल डाटा है, रियल लाइफ कैसी हो जाती है न्यूक्लियर बम जब किसी जगह पर गिरता है, उन चीज़ों को यहाँ पर इन्होंने यूज़ किया और एक जन जागृति बनाने की यहाँ पर उन्होंने कोशिश करी। इन्हीं एफर्ट्स की वजह से हम देखते हैं कि न्यूक्लियर टैबो यहाँ पर आता है और दुनिया भर के देश और लोग यहाँ पर संगठित होती हैं, जहाँ पर सबका मानना होता है कि दुनिया में कहीं भी कभी भी किसी भी वजह से न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। तो न्यूक्लियर टैबो जो है यहाँ पर स्टैब्लिश किया जाता है इनके द्वारा, और इन्हीं प्रयासों की वजह से हम देखते हैं कि जापान के Nihon Hidankyō को इस साल के नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने देखा किस वजह से जापान के निहोन हिडांको को नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आइए अब हम देख लेते हैं कि 2023 में किसे इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो फ्रेंड्स, ईरान की नरगिस मोहम्मदी को 2023 में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। चलिए नोबेल पीस प्राइज़ की थोड़ी ब्रीफ हिस्ट्री को भी डिस्कस कर लेते हैं। अब तक 105 बार इस प्राइज़ को अनाउंस किया जा चुका है, जिसके तहत 142 व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया गया है। अब तक फ्रेंड्स 19 महिलाओं को नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। सबसे यंगेस्ट विजेता की बात करें तो पाकिस्तान की मलाला यूसुफज़ई को यह पुरस्कार दिया गया था सत्रह वर्ष की आयु में 2014 में। और सबसे उम्रदराज व्यक्ति की बात करें जिन्होंने इस पुरस्कार को जीता है तो फ्रेंड्स 1995 में 87 वर्ष की आयु में जोसेफ रॉट ब्लास्ट को यह पुरस्कार दिया गया था। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी को मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। Root Application पर आपको सिविल सर्विसेज के लिए लाइव बैच आरएम 2.0 देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स आरएम 2.0 में आपका सिविल सर्विसेज का जो फाउंडेशन होता है, आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, जो फाउंडेशन होता है फ्रेंड्स, उसके लिए फ्रेंड्स आरएम 2.0 बैच हमारी तरफ से लॉन्च किया गया है और सबसे अफोर्डेबल प्राइस में फ्रेंड्स आपको ये कोर्स अवेलेबल है। तो एक बार Root Application पर इस कोर्स को जरूर विजिट करें। चलिए आगे बढ़, अब समय है फ्रेंड्स एमसीक्यू सेशन का, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सॉल्व करते हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को। पहला क्वेश्चन है, किस दिन न्यूक्लियर बम्स को ड्रॉप किया गया था हिरोशिमा पर? तो फ्रेंड्स हिरोशिमा पर हम देखते हैं कि 6 अगस्त 1945 में यूएसए द्वारा न्यूक्लियर बम्स को ड्रॉप किया गया था और नागासाकी पर 9 अगस्त 1945 पर। इमीडिएटली यहाँ पर हम देखते हैं कि 4 लाख से ज़्यादा लोगों की जान चली जाती है और आगे जाकर लाखों लोग प्रभावित भी होते हैं इस न्यूक्लियर बम की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nihon Hidankyō किस वर्ष स्टैब्लिश किया गया था? इसकी संस्थापना किस वर्ष हुई थी? इसकी स्थापना 1956 में हुई थी, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी 1956। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार पाने वाली सबसे युवा विजेता कौन है? तो फ्रेंड्स पाकिस्तान की मलाला यूसुफज़ई को 2014 में 17 वर्ष की आयु में नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति का नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्र दराज विजेता कौन है? 1995 में 87 वर्ष की आयु में फ्रेंड्स जोसेफ रोड ब्लास्ट को यह पुरस्कार दिया गया था। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा B Joseph Rotblat. Next question है, निम्नलिखित में से किस भारतीय महिला को शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? भारत की ओर से 1979 में मदर टेरेसा जी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा B Mother Teresa. Next question है, निम्नलिखित में से किस संस्था को तीन बार शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? फ्रेंड्स अब तक ऐसा एक बार ही हुआ है कि तीन बार किसी संस्था को नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और यहाँ पर सही आंसर है B International Committee of the Red Cross. 1917, 1944 और 1963 में इस संस्था को नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति का नोबेल पुरस्कार किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? तो फ्रेंड्स जो शांति का नोबेल पुरस्कार है उसका विजेता यहाँ पर डिसाइड किया जाता है नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी द्वारा। यहाँ पर फ्रेंड्स जितने भी नोबेल प्राइज़ होते हैं हर नोबेल प्राइज़ को अलग अलग संस्था द्वारा अनाउंस किया जाता है। हर नोबेल प्राइज़ में हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ से आपको जरूर क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर से आंसर है B, Norwegian Nobel committee decide करती है कि किसको नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय को शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? भारत की तरफ से हम देखते हैं कि कैलाश सत्यार्थी जी को 2014 में पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो right answer C, Kailash Satyarthi ji. आइए देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स आज का लास्ट क्वेश्चन है, किसने 2024 का नोबेल पीस पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने Nobel Peace Prize 2024 को डिटेल में डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स हम इकोनॉमिक्स के नोबेल प्राइज़ को डिस्कस करेंगे। जब तक के लिए friends bye bye and take care.